नमस्कार, Saurabh Dwivedi नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop शो। संविधान में भारत को यूनियन ऑफ स्टेट्स कहा गया। बीते दिनों एक दिलचस्प मामला सामने आया जिसमें जगहों और किरदारों की वैसी विविधता है जैसी मिले सुर मेरा तुम्हारा में पंडित भीमसेन जोशी ने गाकर सुनाई थी। Jharkhand के Congress विधायक पश्चिम बंगाल में पैसों के साथ धरे गए। Congress ने आरोप लगाया कि दिल्ली में बैठी भाजपा शासित केंद्र सरकार Jharkhand में भी Operation Lotus की तैयारी कर रही है और ये आरोप भी कि इसके नोडल एजेंट थे गुवाहाटी में बैठे असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा। आप इस जटिलता को समझने की कोशिश करें, तब तक आपको एक बात और बता देते हैं। झामुमो Congress सरकार को गिराने की कोशिश की जांच के लिए तृणमूल Congress शासित राज्य की पुलिस दिल्ली आई, जहां की कानून व्यवस्था भाजपा शासित केंद्र के पास है। तृणमूल Congress ने आरोप लगा दिया कि Delhi Police पश्चिम बंगाल पुलिस को काम नहीं करने दे रही। इन सब के बीच असम के मुख्यमंत्री ने कुछ तस्वीरें ट्वीट करके Jharkhand की सरकार पर भी आरोप लगा दिए। आपको दिख रहा है संघवाद का कितना दिलचस्प नमूना पेश हो रहा है। सुनकर लगता है कि कुछ लोग हैं जो देश देश खेल रहे हैं, उनके बीच झगड़ा हो जाता है तो आरोप प्रत्यारोप चालू कर देते हैं और आम दर्शक हमारे और आपके जैसा नागरिक बूझता रह जाता है कि हो क्या रहा है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आज का Lallantop शो आपके लिए ही है। हम Jharkhand एमएलए कांड को समझने की और समझाने की सब परतों समेत कोशिश करेंगे दिन की बड़ी खबर में। इसके अलावा भी देश की दुनिया की कई महत्वपूर्ण खबरें होंगी, लेकिन सबसे पहले दिन का वीडियो। वीडियो राजधानी दिल्ली के अकबर रोड का है। अकबर रोड से जहन में क्या ख्याल आता है? 24 अकबर रोड Congress पार्टी का मुख्यालय। जिस रोड पर Congress का मुख्यालय है उस अकबर रोड को दोनों तरफ से बैरिकेड लगाकर बंद कर दिया गया। इलाके में धारा 144 लगा दी गई और मौके पर Delhi Police, सीआरपीएफ की बड़ी संख्या में तैनाती भी नजर आ रही है। इस वीडियो को Congress सांसद और मीडिया प्रभारी जयराम रमेश ने ट्वीट करते हुए लिखा, Delhi police blocking the road to AICC headquarters has become a norm rather than an exception. Why have they just done so is mysterious. मतलब कि Delhi Police का एआईसीसी मुख्यालय का रास्ता रोकना अब एक अपवाद के बजाय आदर्श बन गया है। उन्होंने ऐसा क्यों किया, ये रहस्यमय है।
वैसे ये इतना भी रहस्यमय नहीं है। चर्चा है कि नेशनल हेराल्ड मामले में ईडी की टीम Congress दफ्तर पर भी छापेमारी के लिए किसी भी वक्त पहुँच सकती है। खबरें ये भी आ रही हैं कि Congress की कार्यकारी अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के आवास के इर्द गिर्द भी सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। इससे पहले ईडी ने Congress के अखबार नेशनल हेराल्ड के दफ्तर को भी सील किया। दिल्ली में स्थित है यह दफ्तर आईटीओ पर। अखबार को यंग इंडिया प्राइवेट लिमिटेड नाम की कंपनी चलाती है, जिसमें सोनिया गांधी और राहुल गांधी की भी हिस्सेदारी है। 2 अगस्त की सुबह ईडी की टीम इस मामले की जांच के लिए गई थी और 3 अगस्त की दोपहर 2 बजे तक जांच चली, जिसके बाद दफ्तर को सील करने का लेटर गेट पर लगा दिया गया। इसमें ईडी के असिस्टेंट डायरेक्टर कुलदीप सिंह के हस्ताक्षर हैं। इसमें लिखा है कि इस परिसर को बिना ईडी की अनुमति के नहीं खोला जा सकता। Delhi Police के मुताबिक उन्हें कुछ इनपुट्स मिले हैं कि आज Congress मुख्यालय के बाहर या लुटियंस दिल्ली इलाके में Congress कार्यकर्ताओं द्वारा बड़ा प्रदर्शन हो सकता है, इसलिए एहतियातन फोर्स की तैनाती की गई। 5 अगस्त को Congress ने महंगाई के खिलाफ बड़े प्रदर्शन का ऐलान भी किया है। Congress ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि मोदी सरकार भय की राजनीति कर रही है। सुनिए।
बारह तुगलक लेन के सामने किस तरीके से Delhi Police और अन्य सुरक्षा बल हमारे पार्टी हेडक्वार्टर्स, सोनिया गांधी जी की रेसिडेंस और राहुल गांधी जी के मकान को भी घेर लिया है।
इससे पहले ईडी ने मंगलवार को नेशनल हेराल्ड के दिल्ली, मुंबई और कोलकाता समेत 16 ठिकानों पर छापे मारे थे। ये था दिन के वीडियो का ब्यौरा। अब बढ़ते हैं सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी संसद से है। केंद्र सरकार ने बुधवार को लोकसभा से पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल यानी निजी डेटा संरक्षण विधेयक को वापस ले लिया। बताया जा रहा है कि इस विषय पर अब केंद्र द्वारा एक नया बिल पेश किया जाएगा। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसे लेकर लोकसभा में प्रस्ताव पेश किया, जिसे ध्वनि मत से पारित कर दिया गया और विधेयक को वापस ले लिया गया। सरकार ने 11 दिसंबर 2019 को संसद में यह विधेयक पेश किया था। मकसद देश के नागरिकों का निजी डेटा सुरक्षित रखा जाए, लेकिन विपक्ष और एक्सपर्ट्स ने इस पर आपत्ति जताई थी और कहा था कि बिल के प्रावधानों में निजी डेटा को लेकर पर्याप्त सुरक्षा नहीं दी गई है। इसके बाद विधेयक पर विस्तृत विचार विमर्श करने के लिए इस बिल को संसद की संयुक्त समिति के पास भेज दिया गया था। समिति की रिपोर्ट को 16 दिसंबर 2021 को लोकसभा में पेश किया गया। इसलिए अब केंद्र सरकार ने इस विधेयक को वापस लिया है ताकि संसदीय समिति की सिफारिशों के आधार पर नया विधेयक तैयार किया जाए। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि संसद की संयुक्त समिति ने निजी डेटा संरक्षण विधेयक 2019 पर विस्तार से विचार विमर्श किया। कुल इक्यासी संशोधन सुझाए गए और डिजिटल इकोसिस्टम पर मजबूत व्यवस्था तैयार करने के लिए 12 सिफारिशें भी की गईं।
आपको मालूम हो कि जब यह विधेयक संसद में पेश किया गया था तो विपक्षी पार्टियों ने तब खूब विरोध किया था। सिविल सोसाइटीज ने इसे निजी अधिकारों का खुला उल्लंघन बताया था और कहा था कि यह बिल निजी डेटा की सुरक्षा के लिए पेश तो किया गया है, लेकिन सरकार इसके तहत अपने पास मनमानी शक्तियाँ एकत्रित कर रही है और यही वजह है कि सरकार से ही निजी डेटा को खतरा है। विपक्ष ने यह भी कहा था कि इस विधेयक के प्रावधानों का फायदा उठाकर सरकार निजी डेटा का बेतहाशा दुरुपयोग भी कर सकती है। हालाँकि सरकार ने बचाव में दलील दी थी कि विधेयक के प्रावधानों में पहले ही पर्याप्त सुरक्षा उपाय किए गए हैं। यह भी कहा गया सरकार की तरफ से कि यदि निजी डेटा का कोई दुरुपयोग करता है तो उससे तगड़ा जुर्माना वसूला जाएगा। लेकिन विधेयक से जुड़े विवादों का समाधान करने के लिए सरकार ने फिर इसे संसदीय समिति के पास भेजना उचित समझा। अब नए सिरे से बिल आएगा। संसद से ही एक खबर और है, टीएमसी सांसद सौगत राय ने केंद्र सरकार के अधीन वाली नौकरियों में खाली पदों का ब्यौरा प्रधानमंत्री मोदी से मांगा था। आज यानी 3 अगस्त को कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने लिखित में जवाब दिया, बताया कि ग्रुप ए में तेईस हजार पांच सौ चौरासी पद खाली हैं, ग्रुप बी के एक लाख अट्ठारह हजार आठ सौ सात पद खाली हैं, जबकि ग्रुप सी में आठ लाख छत्तीस हजार नौ सौ छत्तीस पद खाली हैं। यानी केंद्र सरकार के अधीन आने वाली नौकरियों में कुल नौ लाख उन्यासी हजार तीन सौ सत्ताईस पद खाली हैं। बेरोजगारी के इस दौर में यह आंकड़ा वाकई काफी बड़ा है। सवाल यह भी पूछा गया था कि सरकार रिक्त पदों को भरने के लिए क्या कर रही है। जवाब में सरकार की तरफ से बताया गया कि केंद्र सरकार में पदों का सृजन और उसको भरना संबंधित मंत्रालय और विभागों की जिम्मेदारी है। केंद्र सरकार ने सभी मंत्रालयों और विभागों से रिक्त पदों को समयबद्ध तरीके से भरने के लिए मिशन मोड में कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल से, कार्यालय से अगले डेढ़ साल में 10 लाख नौकरियाँ देने का वायदा किया गया था। नौकरी देने के मामले में सरकार का ट्रैक रिकॉर्ड ज्यादा अच्छा नहीं है। बीते दिनों सरकार ने ही बताया था कि 2014 से 2022 के बीच 8 वर्षों में सिर्फ सात लाख बाईस हजार तीन सौ ग्यारह लोगों को नौकरी दी गई, जबकि इसके लिए 22 करोड़ से भी ज्यादा आवेदन आए थे। संसद से ही एक और आंकड़ा पता लगा, पिछले 5 साल में छह सौ सत्तावन सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के जवानों ने आत्महत्या भी की। इनका कोई संबंध नहीं है, लेकिन ये आत्महत्या का आंकड़ा भी हमारे लिए, सरकार के लिए, देश के लिए चिंता का विषय है, इसलिए आपको बताना जरूरी है। हमारे सुरक्षा बलों के मानसिक स्वास्थ्य की चिंता और उसके लिए उपायों की जरूरत है। भाजपा सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर के लिए बुरी खबर है। मालेगांव धमाकों की सुनवाई के दौरान फॉरेंसिक एक्सपर्ट ने कहा कि धमाके की जगह से बरामद हुई एलएमएल वेस्पा स्कूटर और दूसरी चीजों पर विस्फोटक होने के सबूत मिले हैं। महाराष्ट्र एटीएस ने कहा था कि ये वेस्पा स्कूटर भोपाल से भाजपा की मौजूदा सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर के नाम पर पंजीकृत है। एटीएस ही एनआईए से पहले इस मामले की जाँच कर रही थी।
2 अगस्त को एक विशेष अदालत में सुनवाई के दौरान गवाह नंबर 261 के बयान हुए, जो कि एक फॉरेंसिक एक्सपर्ट हैं। इंडिया टुडे के लिए विद्या ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि ये एक्सपर्ट 2008 में एक असिस्टेंट केमिकल एनालाइजर थे। इसी साल मालेगांव में बम धमाका हुआ था। तारीख थी 29 सितंबर 2008। इस रोज मालेगांव के भीकू चौक पर एक स्कूटर में बम रखा गया था। जब ये फटा तो छह लोगों की जान गई और 100 से ज्यादा लोग घायल हुए थे। 2 अगस्त को सुनवाई के दौरान धमाके की जगह से बरामद किए गए वाहनों को महाराष्ट्र एटीएस के दफ्तर से विशेष न्यायालय परिसर में लाया गया। इसके बाद विशेष जज, वकीलों, गवाहों और आरोपियों ने आकर इन वाहनों को देखा, लेकिन इस दौरान किसी को भी तस्वीर नहीं खींचने दी गई। 2019 में भी एक गवाह ने इन वाहनों की पहचान की थी। ये गवाह तब मौके पर पंच की भूमिका में मौजूद था जब पुलिस ने इन्हें बरामद किया था। इसके बाद special public prosecutor Avinash Rasal ने फॉरेंसिक एक्सपर्ट से सवाल जवाब किए। एक्सपर्ट ने अदालत को बताया कि उन्होंने ब्लास्ट साइट पर एक एलएमएल वेस्पा स्कूटर को देखा था। ये तबाह हो गया था। स्कूटर का फ्यूल टैंक, सीट कवर और डिक्की नष्ट हो गए थे। स्कूटर के स्पेयर पार्ट हर तरफ बिखरे हुए थे। पास खड़ी होंडा यूनिकॉर्न बाइक और एक साइकिल को भी नुकसान पहुंचा था। एक्सपर्ट को पुलिस द्वारा इकट्ठा किए सबूतों की रासायनिक जांच करके एक रिपोर्ट पेश करनी थी। विशेषज्ञ ने बताया कि स्कूटर के इंजन पर से इंजन नंबर को घिस दिया गया था। बावजूद इसके अपनी जांच में वो तीन संभावित इंजन नंबर्स पर पहुंचे। स्कूटर पर अमोनियम नाइट्रेट के निशान मिले। धमाके में भी अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल हुआ था। अभी एक्सपर्ट्स की गवाही पूरी नहीं हुई है। आज की सुनवाई में कुछ और बातें भी सामने आ सकती हैं। तीसरी सुर्खी ये पश्चिम बंगाल से है। ममता मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ। ममता मंत्रिमंडल में नौ नए चेहरों को जगह मिली। सबसे दिलचस्प नाम बीजेपी से टीएमसी में आए बाबुल सुप्रियो का रहा। उन्हें कैबिनेट मंत्री के तौर पर शपथ दिलाई गई। इसके अलावा राजभवन में राज्यपाल ला गणेशन ने स्नेहाशीष चक्रवर्ती, पार्थ भौमिक, उदयन गुहा और प्रदीप मजूमदार को कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ दिलाई। मंत्रिपरिषद विस्तार में आदिवासी नेता बीरबाहा हंसदा और बिप्लब रॉय ने स्वतंत्र प्रभार के राज्य मंत्री के तौर पर शपथ ली। ताजमुल हुसैन और सत्यजीत बर्मन को राज्य मंत्री बनाया गया। Mamata Banerjee एसएससी स्कैम के बाद से मुख्यमंत्री के तौर पर, नेता के तौर पर घिरी हुई थी और कवायद ये बताई गई कि मंत्रिपरिषद में नए चेहरों को लाकर एक तो वो सुर्खियों को बदलना चाहती हैं और दूसरा नए सिरे से सरकार की छवि गढ़ना चाहती हैं। लेकिन एसएससी स्कैम पर लगातार ईडी खुलासे कर रही है, जांच कर रही है और इस मामले में टीएमसी आसानी से बरी होती नजर नहीं आ रही है। अगली सुर्खी उपराष्ट्रपति चुनाव से जुड़ी हुई है। उपराष्ट्रपति चुनाव में आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के नेतृत्व वाले विपक्ष की उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को समर्थन देने का ऐलान किया है, जबकि मायावती के नेतृत्व वाली बहुजन समाज पार्टी ने एनडीए प्रत्याशी जगदीप धनखड़ के समर्थन का ऐलान किया है।
मायावती ने ट्वीट के ज़रिए सूचना दी कि बीएच बीएसपी ने ऐसे में उपराष्ट्रपति पद के लिए हो रहे चुनाव में व्यापक जनहित और अपने मूवमेंट को भी ध्यान में रखकर जगदीप धनखड़ को अपना समर्थन देने का फैसला किया है, जिसकी मैं आज औपचारिक रूप से घोषणा भी कर रही हूँ। इससे पहले भी सीएम जगन मोहन रेड्डी और नवीन पटनायक, ये दोनों एनडीए में नहीं हैं, पर इन दोनों ने एनडीए उम्मीदवार को समर्थन देने का ऐलान किया था। 10 अगस्त को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू का कार्यकाल खत्म हो रहा है। उससे पहले 6 अगस्त को नए उपराष्ट्रपति का चुनाव होगा। उपराष्ट्रपति के चुनाव में दोनों सदनों, यानी लोकसभा और राज्यसभा के सांसद वोट डालते हैं। बहुमत का आंकड़ा 390 का है, जबकि अकेले बीजेपी के पास ही तीन सौ चौरानवे सांसद हैं, यानी बीजेपी उम्मीदवार जगदीप धनखड़ की जीत लगभग तय मानी जा रही है। ये थी आज की सुर्खियाँ। अब रुख करते हैं दिन की बड़ी खबर का। 2005 में मशहूर डायरेक्टर प्रकाश झा ने एक फ़िल्म बनाई थी जिसका शीर्षक था अपहरण। बिहार में एक वक्त बड़े पैमाने पर चलने वाला और अब छोटे पैमाने पर चलने वाला अपहरण उद्योग इस फ़िल्म की थीम था। अपहरण के साथ साथ फ़िल्म बिहार के समाज, राजनीति और प्रशासन पर भी टिप्पणियाँ करती चलती है। इस फ़िल्म में एक बड़ा दिलचस्प सीन है। नाना पाटेकर का पात्र तबरेज आलम अपनी गाड़ी की डिक्की में एक अपहृत शख्स को लेकर जा रहा है। तबरेज एक माफिया है और विधायक भी, लेकिन चौकी पर ज़िले के कप्तान खुद नाके पर खड़े हैं। गाड़ी नाके पर आती है, एसपी खुद गाड़ी की जाँच के लिए आगे बढ़ते हैं और तब तबरेज और एसपी के बीच बहस हो जाती है और तबरेज एसपी से एक बात कहता है जो कईयों को मारक लगती है। वो कहता है, डीजीपी साहेब बताइए इनको, क्योंकि फ़ोन पर हैं डीजीपी, ये जनता के नौकर हैं और हम जनता के सेवक। असलियत फ़िल्म के पर्दे पर आते आते अतिरेक की सीमा को छूने लगती है, लेकिन नौकर और सेवक वाली इस बात में लोगों को दम लगा। इधर कुछ दिनों से बदले बदले मेरे सरकार नज़र आते हैं। पुलिस या कानून व्यवस्था से जुड़ी दूसरी एजेंसियाँ धड़ाधड़ रसूखदारों को गिरफ़्तार कर रही हैं। अब इससे पहले कि आप ये सोचें कि पुलिस ने अपहरण में हुई अपनी बेइज्जती से सबक ले लिया, गिरफ्तारियों का संदर्भ देख लेना चाहिए कि कौन गिरफ़्तार हो रहा है, कौन गिरफ़्तार कर रहा है। जैसे अब तक रेड और गिरफ्तारियों में ईडी सबसे आगे चल रही थी। क्या नेता, क्या अभिनेता, एजेंसी छापे पर छापे मारती रही और बरामद कैश से ई और डी बनाती रही। ये सब हो रहा था और कोलकाता पुलिस जिसके इलाके में ये सब हो रहा था वो खबरों से बाहर थी। लेकिन 30 जुलाई के रोज कोलकाता पुलिस की किस्मत खुली। पुलिस को एक टिप मिली कि भारी भरकम कैश के साथ कुछ लोग एक गाड़ी में जा रहे हैं और इसी सिलसिले में हावड़ा के पांचाल इलाके से तीन लोगों को गिरफ़्तार किया गया, हिरासत में लिया गया। पता चला कि ये माननीय हैं, ये झारखंड कांग्रेस के हैं और ये विधायक हैं। इनके नाम इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन बिक्साल कोंगरी। इनके साथ दो लोग और थे और गाड़ियों में मात्र उनचास लाख रुपए कैश था।
कोलकाता से कैश बरामदगी की खबर आई तो एक बार लगा कि पार्थो चैटर्जी मामले में भी अपडेट आया है। एसएससी घोटाले के संबंध में वो ईडी की हिरासत में है और उनकी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी के यहाँ से भारी भरकम कैश पहले मिला भी है। पश्चिम बंगाल भाजपा के मुखिया सुकांत मजूमदार ने तो कह भी दिया कि संभवतः ये पैसा तृणमूल Congress का है, जिसे सोनिया गांधी और Congress की मदद के लिए भेजा जा रहा था। जवाब में तृणमूल की तरफ से प्रवक्ता कुणाल घोष ने कहा कि मजूमदार साहब आइडेंटिटी क्राइसिस से जूझ रहे हैं, पैसे के बारे में जानकारी चाहिए हो तो उन्हें अधीर रंजन चौधरी से बात करनी चाहिए। ये नोकझोंक चलती रही, लेकिन जैसे ही एक चिर परिचित शब्द का इस्तेमाल हुआ सारी बात बदल गई। ये शब्द था Operation Lotus. Congress नेता जयराम रमेश ने आरोप लगाया कि भाजपा Jharkhand में भी Operation Lotus चलाने की कोशिश कर रही है और कोलकाता में पकड़ में आया कैश इसी के लिए इस्तेमाल होने वाला था। अगले दिन यानी इकतीस जुलाई को हिरासत में लिए गए तीन विधायक और दो अन्य लोगों को न्यायालय में पेश किया गया, जहां से उन्हें 10 अगस्त तक पश्चिम बंगाल पुलिस के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट सीआईडी की कस्टडी में भेज दिया गया। विधायकों ने दावा किया था कि वो इस पैसे से साड़ियां खरीदना चाहते थे, लेकिन कोलकाता पुलिस ने दावा किया कि ये विधायक गुवाहाटी से लौटे हैं। गुवाहाटी और विधायक सुनकर आपके दिमाग में कुछ कौंधा। जून और जुलाई में शिवसेना के विधायक मुंबई से पहले सूरत गए थे और फिर पहुंचे थे गुवाहाटी, और महाराष्ट्र की महाआघाड़ी सरकार गिर गई थी। 31 जुलाई को ही Congress ने तीनों विधायकों को पार्टी से निलंबित कर दिया। इनके खिलाफ रांची के एक थाने में मामला भी लिखवा दिया गया। ये मामला लिखवाया Jharkhand की बरमो सीट से Congress विधायक कुमार जयमंगल उर्फ अनूप सिंह ने। अनूप सिंह ने रांची में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और दावा किया कि कोलकाता पुलिस द्वारा गिरफ्तार तीनों विधायक उन्हें और दूसरे Congress विधायकों को प्रलोभन दे रहे थे कि अगर भाजपा सरकार बनती है तो पाला बदलने वाले विधायकों को मंत्री पद और 10 करोड़ रुपए मिलेगा। जयमंगल उर्फ अनूप सिंह के मुताबिक इरफान अंसारी का तो मंत्रालय भी फिक्स हो गया था, उन्हें स्वास्थ्य मंत्री बनाया जाना था। आगे जयमंगल ने दावा किया कि तीनों विधायक उन्हें कोलकाता से गुवाहाटी ले जाना चाहते थे, जहां उनकी असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा से मुलाकात फिक्स हुई थी। भाजपा ने तुरंत इन आरोपों को खारिज किया। चूंकि सवाल हिमंता बिस्व शर्मा पर उठाया गया था, इसलिए उन्होंने भी अपनी बात रखी। उन्होंने कहा, Congress नेताओं से तो मेरा संपर्क बना ही रहता है, क्योंकि वहां मेरे कई पुराने दोस्त हैं। मैं 20 साल इस पार्टी में था, वो गुवाहाटी आते हैं तो मुझसे मिलते हैं, मैं दिल्ली जाता हूं तब भी मुलाकात होती रहती है, इसमें कोई नई बात नहीं है। बिस्व शर्मा इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने वो तस्वीरें भी ट्वीट की जिसमें खुद आरोप लगाने वाले कुमार जयमंगल बिस्व शर्मा और केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के साथ नजर आ रहे थे। शर्मा ने तंज करते हुए लिखा कि Jharkhand में दर्ज हुई कथित एफआईआर वैसी है जैसे Congress ओत्तावियो क्वात्रोची को बोफोर्स मामले में केस दर्ज कराने को कहे। दर्शक जानते हैं क्वात्रोची पर बोफोर्स मामले में दलाली खाने का आरोप था।
इसके जवाब में जयमंगल ने कहा कि उनकी बिस्व शर्मा और प्रहलाद जोशी से मुलाकात हुई तो थी, लेकिन विषय था कोल इंडिया से जुड़ा, क्योंकि प्रहलाद जोशी केंद्रीय कोयला मंत्री हैं और इस बारे में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को भी सूचित किया गया था। वैसे दर्शकों को ये बात मालूम होनी चाहिए कि जयमंगल ने सरकार गिराने की कोशिशों वाला आरोप पहली बार नहीं लगाया। 2021 की जुलाई में भी जयमंगल ने रांची कोतवाली में एक ऐसा ही मामला लिखवाया था कि Jharkhand में चल रही गठबंधन सरकार को गिराने की कोशिश हो रही है और तब भी तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई थी, लेकिन उसके बाद ज्यादा कुछ घटा नहीं। 2 अगस्त को Jharkhand एमएलए कांड में पश्चिम बंगाल सीआईडी ने कोलकाता के एक व्यापारी के यहां भी छापा मारा था। इस दौरान भी कैश बरामद हुआ। पुलिस उस होटल से सीसीटीवी फुटेज भी निकलवा रही, जहां गिरफ्तारी से एक दिन पहले विधायक 20 मिनट के लिए रुके थे। अब आते हैं आज की घटना पर। आज पश्चिम बंगाल सीआईडी के चार अधिकारियों की एक टीम दिल्ली आई। ये टीम सिद्धार्थ मजूमदार के ठिकानों पर छापा मारना चाहती थी। मजूमदार पर आरोप है कि उन्होंने ही तीनों विधायकों को 20 जुलाई के रोज हिमंत बिस्व शर्मा से मिलवाया था। इसी संबंध में जांच होनी थी, जिसके नतीजे में आनी थी वो तस्वीरें जिसमें पुलिस अधिकारी किसी घर के बाहर खड़े नजर आते हैं। खबरों की दुनिया में छापे का संकेत ऐसी ही तस्वीरों से किया जाता है। लेकिन सामने आया एक ट्वीट। सीआईडी पश्चिम बंगाल ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर लिखा, क्या पांचाल पुलिस थाने में दर्ज मामला संख्या दो सौ छिहत्तर ऑब्लिक बाईस में न्यायालय द्वारा जारी सर्च वारंट की तामील के लिए सीआईडी की एक टीम दिल्ली पहुंची थी, लेकिन Delhi Police के डीसीपी साउथ वेस्ट के निर्देश पर उन्हें अपनी ड्यूटी पूरी करने से रोका गया। इस मामले में Delhi Police कमिश्नर द्वारा हस्तक्षेप का निवेदन है। इस ट्वीट में Delhi police, Delhi police commissioner और Delhi Police के डीसीपी साउथ वेस्ट को टैग भी किया गया था। साथ में वारंट की तस्वीर भी लगाई गई थी। पश्चिम बंगाल पुलिस के सूत्रों ने दावा किया कि Delhi Police ने उनके अधिकारियों को हिरासत में ले लिया था। जवाब में Delhi Police के सूत्रों ने दावा कर दिया कि एजेंसी ने किसी को जांच से नहीं रोका, मामले के जांच अधिकारी मौजूद नहीं है और वारंट की जांच की जा रही है। इसके आगे नियमों का हवाला दिया जाने लगा। अब पश्चिम बंगाल से वरिष्ठ अधिकारी दिल्ली आ रहे हैं ताकि मामले में प्रगति हो सके। नियमों के पालन वाली बात पर पश्चिम बंगाल पुलिस के सूत्रों ने दावा किया कि Delhi Police को विधिवत सूचना दी गई थी, उनके एक प्रतिनिधि को भी मौके पर ले जाया गया था। तभी अचानक स्थानीय एसएचओ वहां पहुंचे और कहा कि डीसीपी साहब ने कोई कार्रवाई न करने को कहा है। अब चूंकि संसद सत्र में है, इसलिए तृणमूल Congress ने इस मामले को राज्यसभा में भी उठाया। यूएपीए को लेकर चर्चा चल रही थी, जिस पर बोलने का मौका तृणमूल सांसद डोला सेन को मिला। डोला सेन ने खड़े होकर बोलना शुरू किया तो Delhi Police द्वारा पश्चिम बंगाल पुलिस को रोकने पर सरकार से जवाब मांग लिया। उपसभापति हरिवंश ने सेन को टोका कि चर्चा का विषय यूएपीए है, इसलिए सांसद को उसी विषय से जुड़ा सवाल पूछना चाहिए। लेकिन डोला सेन अपनी बात दोहराती रही और उपसभापति अगले वक्ता की ओर चले गए और ये वाकया संसद के रिकॉर्ड से बाहर कर दिया गया।
लोकसभा में यही काम दमदम सीट से तृणमूल सांसद सौगत रॉय ने किया। उन्होंने कहा कि वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज अमेंडमेंट बिल का समर्थन करना चाहते थे, लेकिन उन्हें सदन में आने पर पश्चिम बंगाल पुलिस को रोके जाने की बात मालूम चली, इसलिए पार्टी सदन से वॉकआउट करती है। तृणमूल सांसदों ने आरोप लगाया कि पूर्व में भी Delhi Police ने विपक्षी राज्यों से आई पुलिस टीमों को जांच करने से रोका है। इसके जवाब में पश्चिम बंगाल भाजपा के प्रवक्ता शमिक भट्टाचार्य ने कहा कि न्यायालय के आदेश पर तो कई जांच चल रही है, अगर किसी को दिक्कत आ रही है तो उसे न्यायालय से राहत ले लेनी चाहिए। आज वाली कहानी में ढेर सारे कथानक आपस में गुथे हैं। एक गठबंधन सरकार है जिसके मुखिया ने अब तक अपनी कुर्सी को आंच से बचाए रखा है। हेमंत सोरेन ने द्रौपदी मुर्मू से तब भी अच्छे संबंध रखे जब वो Jharkhand की राज्यपाल थी और उनके पक्ष में राष्ट्रपति चुनाव में वोट भी डाला। बीच बीच में आने वाले बयानों और ट्वीट्स को छोड़ दें तो सोरेन ने अपनी छवि नॉन कन्फ्रंटेशनल रखी, लेकिन इन दिनों गठबंधन सरकारों को कुछ ज्यादा सतर्क रहना होता है। वैसे हेमंत सोरेन ने रस्मी तौर पर कह दिया कि उनकी सरकार को गिराने की कोशिश विफल हो गई है, लेकिन कब क्या हो जाए कौन बता सकता है। दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल है जहां तृणमूल के पास नेता भी हैं और पूर्ण बहुमत भी। बावजूद इसके तृणमूल Congress और उसके नेता केंद्रीय एजेंसियों, एजेंसियों की तपिश झेल रहे हैं। क्या इसके चलते सोरेन और Mamata Banerjee साथ आने की सोच रहे हैं और क्या ये दोनों मिलकर भाजपा का सामना कर सकते हैं? ये देखना दिलचस्प होगा। हम इस खबर पर अपनी नज़र बनाए रखेंगे। आप अपनी नज़र हम पर बनाए रखिए, क्योंकि आपकी सलाह, आपकी आलोचना और आपसे मिली सूचनाएं ही हमारा आधार बनती है। आज के Lallantop शो में इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आप में से कई लोगों की उत्सुकता थी हमारे खास कार्यक्रम guest in the news room को लेकर, तो उससे संबंधित जानकारी भी दे दें। Guest in the news room का डॉक्टर विकास दिव्य कीर्ति वाला एपिसोड Lallantop की ऐप पर डाउनलोड हो गया है, आप इसे वहां जाकर देख सकते हैं। शुक्रिया, शुभ रात्रि।